हाई माई डार्लिंग लिप्स्टिक लवर्स आज फिर से लिप्स्टिक रिव्यू और स्वाच वीडियो लेकर आई हूँ मैं करूंगी स्वाच अफ ओल 23 शेद्स ऑफ मास कॉस्मेटिक्स वोंट बज वोंट समज लिप क्राउंस वैसे इसके 24 शेद्स अवेलेवल है पर शेद्स नमबर 10 हर जगा पर आउट ओफ स्टॉक था तो बस वो शेद्सिंग है ये लिप्स्टिक बहुत ही अफोड़ेबल है नाइका पर ये लिप्स्टिक रूपीज 211 में सेल हो रहे हैं और मास के वेबसाइट पे इच लिप्स्टिक कोस्ट 229 रूपीज बड़ दो लिप्स्टिक खरीदने पे तीसरा लिप्स्टिक फ्री दे रहे हैं मास से डरेक्ट परचेस करने पे लिप्स्टिक के साथ एक शापन भी आया और इन क्रियॉंस को शापन तो करना ही पड़ेगा टाइम टू टाइम जब लिप्स्टिक का टिप छोटा हो जाएगा वैसे इन क्रियॉंस में हमें मिलता है 3.5 ग्राम ओफ लिप्स्टिक तो क्वांटिटी और क्वालिटी के हिसाब से प्राइजिंग बहुत अच्छा है लिप्स्टिक अपलाई करने के बाद 5 मिनिट के अंदर ये सेट हो जाता है और हो जाता है completely transfer proof एक बाद लिप्स्टिक सेट हो जाए तो ये ना हिलता है ना फैलता है पर मैं करूंगी इसका extreme test तो सबसे पहले ये tissue test करते हैं यहां मैं काफी जोर लगा कर tissue को लिप्स्टिक प्रेस कर रही हूँ मतलब मुझे भी तो देखना है कि ये कितना torture जेज सकता है अरे tissue तो बिल्कुल clean निकला तो थोड़ा और जान लगा कर प्रेस करती हूँ ओ तेरी no transfer that's quite good पर water test करके भी तो देखना है पानी पीने से ये smudge या बज होता है कि नहीं देखना तो बनता ही है तो यहां मेरे lips पे पानी लगा हुआ है और इसे wipe करते हैं अरे वा ये तो नहीं हिला बिल्कुल भी awesome यार I did not expect this वैसे आखरी परिक्षा बाकी है मैं करूंगी food test तो यहां मैं खाके देखूंगी एक juicy sticky leachy मैंने इस footage को trim नहीं किया है ताकि आपको reality देखने को मिले और अब मैं अपने इस juice लगे हुए lips को touch करके देखूंगी no transfer दोस्तो absolutely no transfer I am super duper impressed in lip crown के 24 shades available है और यह high intensity color matte finish smudge proof long lasting and one swipe में लगने वाले lipsticks हैं सारी shades में से मुझे यह colors बहुत ही अच्छे लगे क्योंकि formulation अच्छा होने के साथ साथ यह shades fair to dusky complexion पे अच्छे लगेंगे so that makes them universal color यह कुछ shades है जो personally मुझे इतने अच्छे नहीं लगे क्योंकि कुछ shades तो patchy थे और कुछ shades सिरफ fair complexion पे ही अच्छे लगेंगे I am a brown girl and MAC foundation shade 43.5 है तो अगर आपका complexion whitish to dark है तो इन shades को avoid करें overall it's a thumbs up for these lipsticks now let's begin the swatches yeah it yeah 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 कर दो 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 अप्र सुन्हा हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है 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 बोओ ओओ ओओ ओओ, बोओ ओओ, बोओ ओओ, बोओ, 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 बोओ झाल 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 झाल